यदि सपने में आप खुद को चोर के रूप में देखते हैं तो ये सपना आपके लिए शुभ संकेत नहीं देता है। ये सपना बताता है कि आने वाले समय में आपके साथ बहुत बड़ी ठगी आने वाली है। इसके अलावा ये सपना आत्मविश्वास की कमी का संकेत भी देता है। अगर आप सोए हुए होते हैं और सपने में कोई आपकी कंबल उतार कर ले जाता है तो इसका अर्थ है कि आपको अपने निजी लोगों के ठगी का शिकार होना पड़ सकता है। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel Saroj Astro को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें। इसके साथ बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगर आप हनुमान जी के सच्चे भक्त हैं तो कमेंट बॉक्स में जय बजरंग बली के साथ अपने माता पिता का नाम जरूर लिखें ताकि आपके माता पिता पर उनकी दया दृष्टि बनी रहे। अगर आप सच्चे मन से हनुमान जी को पूजते हैं तो निश्चित ही आपकी मनोकामना पूर्ण होगी, क्योंकि हनुमान जी को संकट मोचन कहा गया। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल Saroj Astro को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय श्री राम, जय हनुमान।